1984 में हम सब लोगों ने कांग्रेस को एक इतिहासिक बहुमत दिया 404 सीट दिया उसके बदले में कांग्रेस की सरकार ने अगले ही साल यानी 1985 में एक बहुत बड़ा महापाप किया और वो महापाप कोई सारदनिक अस्थान पे नहीं बलकि पारलियामेंट के अंदर गिया सिटजनसी पैक्ट को बदल दिया और इसमें एक नई धारा जोड़ दिया सिक से सिक से ये कहती है कि 1971 तक जितने भी बंगलादेशी गुस पैठी आ चुके हैं ये सब भारत के नागरिक हो जाएंगे 1971 तक भारत में लगभग 60 लाख गुस पैठी आ चुके थे बंगलादेशी यानि एक ही जटके में एक नई धारा जोड़ के कांग्रेस की सरकार ने उन सभी गुस पैठीयों को भारती बना दिया एक जटके में 60 लाख बंगलादेशीयों को भारत का नागरिक बना दिया मामला सुप्रीम कोट में चल रहा है पांच जजों की बेंच के सामने है अभी अक्टूबर में फिर सुनवाई हो जाएगी हमारा ये कहना है जिब संबिधान का आर्टिकल 5 ये कहता है कि भारत में आने और भारत में रहने कि जो कट आफ डेट है 1947 है संबिधान कहता है कि 1947 तक 15 अगस्त 1947 तक जो लोग पाकिस्तान से या बंगलादेश से भारत में आ चुके हैं वो भारत के नागरिक हो जाएंगे 1947 के बाद जो लोग आए हैं उनको अगर नागरिकता चाहिए तो उनको बाकाइदा अप्लिकेशन मूब करना पड़ेगा ये भारत का इस सम्मिधान का आर्टिकल 11 कहता है आर्टिकल 11 कहता है कि सरकार की ड्यूटी है कि सिटिजन्सिप देने और सिटिजन्सिप लेने के लिए कानून बनाए नहरू जी ने कानून बनाया भी 1955 में सिटिजन्सिप देने सिटिजन्सिप लेने के लिए उसका नामी है सिटिजन्सिप एक्ट इसमें प्रावधान है कि किसको नागरिकता देनी है आ चुके हैं, ये सब भारत के नागरिक हो गए, सब असम के नागरिक हो गए, अब ध्यान रखिए, बाकी और राज्यों के लिए जो cut-off date है 1947 है, मतलब अगर कोई बंगाल में आया है, अगर 1947 के बाद आया है, तो उसको बाकादा अप्लिकेशन मूब करना पड़ेगा, मिजो हम इनसान है, क्यों आया है, क्या उसका मोटिव है, तब उसको नागरिकता मिलेगी, लेकिन राजियों गाधी ने असम में जहां सबसे ज़्यादा घुस पैठी आये, याद रखिए, बंगला देशी पहले सबसे ज़्यादा असम में आते थे, आप तो बंगाल में भी आ र लेंगे, यानि एक ही जटके मुनों ने लगबग साथ लाख बंगला देशियों को असम का नागरिक बना दिया, दुर्भाग्यवस, जब यह ममला सुप्रिम कोट में आया, तो ग्रिय मंत्राले के बाबू ने भी उस सिक्सन सिक्से को डिफेंड किया है, वो पी आईल का व घुसपैठिया हो गया, कोई बंगला देशी उउपी में आया, बिहार में आया, तो घुसपैठिया हो गया, लेकिन अगर वही बंगला देशी अगर असम में आ गया, तो नागरिक हो जाएगा, यह कौँ सा कानून है, यह कौँ सा नियम है, और हमारे देश में लोगों की क कुछ नौकर साहों ने सुप्रीम कोट ने पियाईल फाइल किया है उसमें उन्हों ने जो राजियु गाधी ने सेक्शन 6 से जोड़ा है उसको डिफेंड किया है इसका मतलब यह हुआ कि जब अभी अक्टूबर में बहां सुरू होगी तो एटॉनी जनरल और सॉलिसीटर जन लाख बंगलादेशी 1971 तक आये थे वो सारे भारती बन जाएंगे और उसके बाद वाले जो आये हैं वो भी कहेंगा हम तो 1971 के पहले आये पूरा विवाद यह बना रहेगा इसलिए मैं कहना हूं कटाफ डेट जो संविधान कहता है कि जो लोग विदेश से आये हैं पाकिस् नों की मूब होनी चाहिए अपलिकेशन जो जस्टिफाई हो उनको नागरिकता मिले नहीं तो नहीं मिले अब जहां तक बात है कुछ लोग कहेंगा अच्छा आप शीक से का विरोध कर रहे हैं फिर आप सिए का समर्थन कैसे कर सकते हैं अरे भाया six हम मैं six से का विरोध इस यह C.A. उनके लिए है जो अपना खेत, खलिहान, मकान, दुकान सब कुछ छोड़ के आये हैं। मकान खोड़ के, रोजगार खोड़ के, दुकान खोड़ के, घर खोड़ के, सब कुछ छोड़ के आये हैं। आपको डिफेंड किया है, इसका मतलब जब बहत सुरू होगी अभी सतर अक्टूबर से, तो एटाउनी जनरल और सॉली सिटी जनरल भी कहेंगे कि हाँ वो साथ लाग जो बंगला देशिया हैं, उनको नागरिता मिलनी चाहिए। मैं हेमद सरमा जी से निवेदन करता हूँ, यह आपके लिए लिटमस टेस्ट है। कांग्रेस ने उसको defend किया समझ में आता है इसके पहले कांग्रेस की सरकारों ने 6A को defend किया समझ में आता है लेकिन आप राष्टवादी हैं आपका ये litmus test है आप अच्छा वकील करिए सुप्रिम कोट में और 6 जो कांग्रेस ने 6A जोड़ा था सेक्शन 6A जिसके कारण 60 ला लोगों की PIL का समर्थन करिए हमारी ये मांग है कि ये 6A खतम हो असम में दुबारा NRC हो असम में जिस तरीके से 1947 के बाद जो cut-off date पूरे देश के लिए है वही cut-off date असम के लिए भी होनी चाहिए ये जो agreement हुआ है ये बिलकुल गलत है ये section 6 से बिलकुल गलत है मैं आप ल महापाप कांग्रेस की सरकार ने किया था 1985 में राजियुगाधी की सरकार किया था उस अपने आयतिहासिक बहुमत का दुर्पयोग किया था जो उनको 404 सीट हमारे आपके परिवार के लोगों ने दिया था और अब ग्रिय मंत्राले के बाबु भी कहीं कहीं उस लपेटे मे आ चुके हैं ग्रिय मंत्राले के बाबु भी कांग्रेस के उस महापाप का समर्थन कर रहे हैं राजियुगाधी के उस महापाप का समर्थन कर रहे हैं बंगला देशी घुसपैठियों का समर्थन कर रहे हैं जो बंगला देशी आवायद रूप से आये हैं 1947 के बाद उनको कर रहे हैं अगर यह सिक से रह गया तो याद रखिए असम की पूरी डेमोग्राफी जो बदल चुकी है वो और बदल जाएगी क्यों क्योंकि अभी तो cut-off date 1971 है जो 71 के 72 में आए 73 में आए 74 में 75 में आए वो बोलेंगी जी हम तो हम भी 71 के पहले आए थे कौन से ऐसी उनके गया है उसको बाकाइदा अप्लिकेशन मूब करना पड़ेगा यह सरकार की मर्जी है उसको नागरिकता दे अन दे तो यह फिर आसम के लिए विशेज प्रावधान क्यों कि भाया ठीक आसम में जो भी आगाए उनको कोई अप्लिकेशन में नहीं देनी है और और नेचुरल गुसपैट राष्ट की सुरक्षा के लिए खतरा है गुसपैट देश की एकता खंड़ता के लिए खतरा है गुसपैट के कारण हमाई डेमोगराफी बदल रही है गुसपैट जो है एक तरीके से अपने आप में एक वेजिंग वार है गुसपैट एक आरगनाइस क्राइम ह किया दुर्भाग यवस कुछ ग्रिह मंत्राले के बाबों नों भी सुप्रीम कोट में काउंटर फाइल करके उसको लीगलाइज किया है इस सब के लिए आवाज उठाइए जैहन जै भारत